मास्क ना पहनना इस शख्स को इतना भारी पड़ सकता है, इसने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा। आरोप है कि यह आदमी बिना मास्क लगाए जा रहा था। इस दौरान एक पुलिस वाले ने इसके चेहरे पर डंडे से हमला कर दिया, जिसकी वजह से इसका मुंह फूट गया और पूरा शरीर खून से सन गया। पूरा मामला ग्वालियर का है। आइए आपको सुनाते हैं इस मामले पर पीड़ित लड़के का क्या कहना है।
ये हेम सिंह की परेड पर मैं अपना किराने का सामान लेके जा रहा था, दुकान है हमारी, तो वो किराने की सामान ले आते समय तो मेरे लेफ्ट हैंड पे जो पुलिस वाले लगे हुए थे, सभी लोग बैठे थे, उन्होंने जाने की अनुमति दे दी थी कि आप लोग जा सकते हो, क्योंकि सामान देख लिया था उन्होंने, और दो ही जने थे हम एक एक गाड़ी पर। मगर गोलंबर के जस्ट आगे एक आदमी, वो एक कांस्टेबल था, डंडा लेके आया, उसने चलती गाड़ी में मेरे पे वार किया नाक में, और बाकी आप सब लोग, और गाड़ी आगे तक गई, एकदम से रुक नहीं पाई क्योंकि गाड़ी स्पीड में थी। और फिर मैं रुका, उतरा, मैं देखा पूरी टंकी खून खून, और मैं पुलिस वाले फिर मेरे को बोलने लगे कि ले दे के कुछ कर लो, पट्टी वट्टी करवाए थे तुम्हारी ये वो, तो मैंने मना कर दी। फिर मैंने अपने घर पे फ़ोन वोन किया, वो सभी लोग आए।
कौन कौन पुलिसकर्मी, क्या नाम है उनका?
उस पुलिस कर्मी कर्मी का नाम है ब्रजेश सिंह यादव, बैच नंबर एक सौ अठारह।
क्या आपने उसकी शिकायत की?
शिकायत करी थी मगर माधवन थाने में उन्होंने रिपोर्ट लिखने से मना कर दी। उन्होंने कहा जब तक मेडिकल का आपका सब कुछ नहीं आया तब तक रिपोर्ट नहीं।
बताया जा रहा है जब इस लड़के का मुंह फूटा तो वहां पर मौजूद लोग भी पुलिस वालों पर टूट पड़े। घटना की सूचना मिलने के बाद पुलिस अधिकारी मौके पर पहुंचे और मामले की जांच की बात कही, तब जाकर लोगों का गुस्सा शांत हुआ। हालांकि बाद में पुलिस अधिकारियों ने बताया कि लड़के ने मास्क नहीं लगा रखा था, इसके चलते जब पुलिस ने उन्हें रोकना चाहा तो वो भागने लगा और भागते समय वो गिर गया और उसके चेहरे पर चोट आ गई।
थाना माधवगंज की चेकिंग, रूटीन चेकिंग हेम सिंह की परेड पर लगी हुई थी। उसी दौरान वहाँ चेकिंग प्रभारी एस आई राम लखन शर्मा थे, जिनके द्वारा बताया गया कि कोई एक व्यक्ति पुलिस से चेकिंग से बच के निकलने का प्रयास कर रहा था, तो इसी पकड़ने के प्रयास में वो गिर गया और उसके चेहरे पर चोट लग गई थी। और जो गिरा था एक दिव्यांश यादव करके है, उसके द्वारा बताया गया कि इन, इन लोगों ने डंडा से चोट पहुंचाई है। तो दोनों पक्षों की सुन के और उसको जांच में लिया गया है मामले को, और उसको हल्की चोट थी तो मेडिकल करा दिया गया है।
फिलहाल घटना के बाद से ही पुलिस प्रशासन के काम करने के तरीके और उनकी गुंडागर्दी पर सवाल खड़े हो रहे हैं। लोगों का कहना है कि कोविड प्रोटोकॉल का पालन कराने के चक्कर में कई जगहों पर पुलिस प्रशासन के द्वारा मनमानी की जा रही है। हालांकि ये मामला गंभीर है, इसलिए जांच होनी चाहिए ताकि पता चल सके कि लड़की के मुंह पर चोट कैसे आई है। क्या पुलिस ने सच में उसको मारा है या फिर भागने के दौरान वो गिर पड़ा और उसके मुंह पर चोट आ गई है। इस खबर फिलहाल इतना ही। खबर को लेकर आपकी राय क्या है कमेंट कर जरूर बताएं। साथ ही Madhya Pradesh से जुड़ी तमाम खबरें देखने के लिए देखते रहें VK News MP. धन्यवाद।